को सुनना चाहती है। इस मंच को सुशोभित कर दीजिए अपने शब्दों से।
भारत माता की। आज Zee Media की ओर से इस कार्यक्रम में हमारे बीच में विराजमान हमारे वरिष्ठ नेता और राजस्थान में शिक्षा मंत्री और पंचायत राज मंत्री सम्माने मेरे बड़े भाई मदन जी दिलावर साहब और इसमें पधारे सभी शिक्षाविद, अनेक संस्थाओं के डायरेक्टर, प्यारे बच्चों और Zee Media परिवार, सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई। जैसा कि अभी मदन जी भाई साहब ने बहुत कुछ शिक्षा के बारे में बताया, निश्चित ही एक शिक्षा एक वो चीज़ है कि जीवन में अंधेरे से उजाले की ओर, प्रकाश की ओर ले जाने वाली शिक्षा। जो शिक्षा प्राप्त करने के लिए जज्बा अगर व्यक्ति में हो तो निश्चित रूप से कोई भी परिस्थिति हो, व्यक्ति आगे बढ़ने से नहीं रुक सकता, शिक्षा प्राप्त करने से नहीं रुक सकता। मेरा ये मानना है व्यक्तिगत। हो सकता है पैसे से व्यक्ति को सुविधाएं मिल जाए, लेकिन दिमाग ये पैसे से नहीं खरीदा जा सकता। इसलिए हम जिस भी परिस्थिति में हो और व्यक्ति में जज्बा हो तो निश्चित रूप से एक अच्छी शिक्षा प्राप्त करने से वो नहीं रुक सकता। इसलिए मैं सभी मेरे प्यारे विद्यार्थी यहाँ बैठे हैं, मैं आप लोगों से सभी से यही निवेदन करना चाहूँगा कि आपका जज्बा और आपका लक्ष्य अटल होना चाहिए, और अगर वो अटल होगा तो निश्चित रूप से आपका जो विजन है उस विजन की ओर आप सक्सेस हो पाएंगे। इसलिए अभी बहुत सारी परिस्थितियाँ मदन जी भाई साहब ने भी बताई, क्योंकि हम ग्रामीण प्रवेश के लोग हैं, एक छोटे से गांव में पैदा होने वाले लोग हैं। हम दोनों ही आप लोगों के बीच में आए राजनीति परिवार में, कैसे हमारा जिस तरह से हमारी नौकरी नहीं लगी, भाई साहब ने कहा तो हम चुनाव ही लड़ लिए, लेकिन ऐसा नहीं था, जज्बा कुछ भी करने का था।
लेकिन जिस भी लक्ष्य की ओर गए उसमें हम लोग निराश नहीं हुए। इसलिए मदन जी भाई साहब से तो मेरे ये तो बहुत वरिष्ठ है और हमने तो इनसे बहुत सीखा है और हो सकता है जीवन में मेरे इनकी शिक्षा भी मुझे काम आई है। इसलिए मैं मानता हूँ कि कोई भी काम करें हम, चाहे मजदूरी भी करें, चाहे कोई बिजनेस करे, चाहे एक शिक्षा के क्षेत्र में काम करे, लेकिन अगर पढ़ा लिखा और अच्छी शिक्षा प्राप्त किया हुआ होगा तो उसको बेहतरीन तरीके से कर सकता है। इसलिए शिक्षा जीवन में एक महत्वपूर्ण है। शिक्षा प्राप्त करने के बाद आपके वो द्वार खुल जाते हैं, सारे द्वार खुलेंगे शिक्षा प्राप्त करने के बाद कि मुझे किस क्षेत्र में जाना है, किस द्वार जाना है। तो निश्चित रूप से हम ये डिसाइड जब कर पाएंगे जब हमने शिक्षा प्राप्त की, वरना हम अंधेरे में रहेंगे। जो भी हमारा पारिवारिक जीवन है उसके अनुसार हम ढल जाएंगे और हमारी जो प्रतिभा है उसको हम दबा के बैठ जाएंगे, क्योंकि उसके लिए हमारे को मंच नहीं मिल पाता है। हो सकता है सुविधा वालों को, पैसे वालों को वो मंच मिल जाता है, लेकिन ऐसे हमारे प्रतिभावान छात्र छात्राएं ऐसे झोपड़ियों में रह जाते दबे हुए कि उनको ऐसे मंच तक, शिक्षा के मंच तक आने का अवरोध मिल अवरोध होता है कि वो वहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं। इसलिए मैं यही कहूँगा कि हम सभी बच्चों को या ऐसे शिक्षकों से भी मैं निवेदन करूँगा कि हम शिक्षा को एक गुणवत्तापूर्वक और एक अच्छी शिक्षा दें और भावनात्मक विद्यार्थी में शिक्षा के प्रति लगाव हो, ऐसी शिक्षा हम दें ताकि हमारा शिक्षा का एक एक गुणवत्तापूर्वक शिक्षा हो और शिक्षा एक अच्छी शिक्षा हो। इसके लिए हम सब मिलकर प्रयास करें। भाई साहब भी जिस तरह से पढ़े हैं, निश्चित रूप से मैं भी तीन चार किलोमीटर बिल्कुल पैदल और नंगे पांव ही गया था पढ़ने, और निश्चित रूप से जीवन में बहुत सारी बाधाएं भी आई आर्थिक दृष्टि से, और ऐसी कि हम क्या करें, हमको ये भी पता नहीं है कि हमको शिक्षा में क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, कौन से क्षेत्र में जाना चाहिए। लेकिन ये स्वयं को डिसाइड करके आगे बढ़ जाना, जो भी मिला उसको हम बेहतरीन तरीके से करने का जज्बा रखे। जब आप लोगों के बीच में यहाँ तक पहुँच पाए हैं, मैं मेरे प्यारे छात्र छात्राओं को भी यही कहूँगा कि एक अच्छा लक्ष्य लेके और एक अच्छी शिक्षा प्राप्त करने के लिए हमारे में अच्छा जज्बा होकर आगे बढ़ें।
तो ही हम हमारे विकसित भारत का सपना माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का पूरा करेंगे, क्योंकि आप हमारे इस देश के आने वाले गौरव हो और ये देश दो हज़ार सैंतालीस का जो आएगा वो आपके हाथ में होगा। इसलिए इसके लिए हम सब मिलकर एक अच्छी गुणवत्तापूर्वक शिक्षा लेकर और इस भारत देश के लिए ऐसे विकसित भारत के सपने को हम पूरा करें। जय हिंद, जय भारत। मैं आज Zee Media के लोगों को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि Zee Media एक ऐसा समूह है जिसके chairman doctor Subhash Chandra ji pioneer pioneer के रूप में देखे जाते हैं। देश में निजी टीवी चैनल शुरू करने का श्रेय डॉक्टर सुभाष चंद्रा जी को जाता है। डॉक्टर सुभाष चंद्रा जी शो के जरिए उन्होंने देश के युवाओं को एक नई राह दिखाई दिखाने का काम किया है। राजस्थान के दो हज़ार तेरह में Zee Media के Zee Media ने राजस्थान में अपनी रीजनल चैनल शुरू किया था। शुरुआत में ही मम राजस्थान टीवी चैनल दर्शकों के बीच में सबसे अधिक लोकप्रिय रहा है। टी आर पी में चैनल ने हमेशा कीर्तिमान बनाया है। साथ ही zee rajasthan चौवन फीसदी से ज़्यादा मार्केट शेयर के साथ टी आर पी में प्रदेश का अव्वल नंबर चैनल बना हुआ है। इसके लिए मैं चैनल के हेड आशीष देव दवे जी और आपकी पूरी टीम को, आपके दर्शकों को बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा। Zee Media सामाजिक सरोकार निभाने में भी अग्रणी दिखा है। पिछले दिनों आपने खाटू श्याम जी के आने वाले दर्शनार्थियों को राहत दिलाने के लिए जो मुहिम चलाई है वो भी काबिल तारीफ है आपके चैनल की। यह बात मुझे व्यक्तिगत रूप से बहुत अच्छी लगती है कि आप जनता की बात को आगे रखते हैं। आप इसी तरह सर, सरकार और जन भावनाओं के बीच सेतु का काम करते हैं। इसलिए मैं आपके परिवार को, Zee Media परिवार को बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा कि ऐसे काम करके निश्चित रूप से समाज में एक जागृति पैदा कर रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।
सर, हम ऐसे आपको जाने नहीं देंगे, आपसे हम आग्रह करेंगे, ऐसे नहीं जाने देंगे, आपसे आग्रह करेंगे और मदद।